नमस्कार रेस्ट न्यूस में आप सभी का बहुत बहुत स्वागता है मैं हूँ ओंपुर्खास और आज हम है रवाल सिक्षेत्र में जहां पर हम है मानेना जीक उन्यून के साथ और यह है प्रदान इंदरपाल जी इनसे हम जानेंगे कि क्या इनकी समस्था इनकी समस्था जो मेरा नैना जीप यूनियन रिवाल सर से रिलेटेड यह मुद्ध है कि हमारी नैना जीप यूनियन के पास आज तक निशुल्क पार्किंग विवस्ता नहीं है तो मैंने अपने नगरपन चाय रिवाल सर से और अपने उपतहसीर रिवाल सर से एक बिनमर आग्रे किया है कि ह हमारे कुछ निर्वाह करते हैं जीव के द्वारा उसको सफल तरीके से कर सकें जी धन्वार सर पाई जानते हैं उपडान जी से सर आपने सरकार को इसके लिए अपने इस की मांगे यह यह शो मखसे रखी है तो सब्सक्राइym कर दो तो आये सकीभी से जानते कि क्या उनने बारे में आपको प्ता आया आपको क्या बोला हुए और आज इन्होंने यहां पर एन्युन जो एक इन्हों ने पार्टी यहां पर पार्टी का वासी पार्टी का आयुजिन किया और क्या आपने इस यहां पर इन्होंने कुछ जो है अगामी वर्ष के लिए अपनी कुछ रणनी के त्यार की तो सर क्या आप धने रताइएंगे कि क्या आपकी जो रणनी क्या थी हमारा नैना जीप यूनिन के द्वारा हर बर्स बार्षिक भोज का आयोजन कियाता है जिसमें हमारे सभी सदस्य जो हमारे चीफ जीप चालक आते हैं और बार्षिक भोज में अपना योगदान देते हैं आज हम माता अरिमबा दे भी शैल के जंगल में आये हूए जहां पर हमारे को सभी सदस्य पहुंचे हूए और सबीस दस्यों को यही मांग है कि हमारी जो पार्किंग की समस्या है, जो सबसे दिक्राल समस्या है हमारी बीती आदों से नाता सहेशना सीखा हाथ थाम कर जिनके चलना सीखा गिरने लगती जब तो उनसे संबलना सीखा उनकी डांट से खुद को तराशना सीखा गर से दूर होकर भी दिल को हमेशा यह एहसास रहता है उनका प्यार और फिक्र हमेशा मेरे साथ रहता है